गुड इवनिंग क्लास, नमस्ते सभी स्टूडेंट को। तो बेटा जल्दी जल्दी आप लोग सभी बच्चे आ जाइए। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं QUESTION TAG क्लास 1, यानी कि बेसिक बेसिक चीज़ें हम लोग समझने वाले हैं कि QUESTION TAG का यूज इंग्लिश में कैसे होता है, कैसे हम लोग QUESTION TAG के क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे फाइनल एग्जाम में। तो सभी बातें आज हम लोग समझने वाले हैं। ज़्यादा टाइम आप लोगों का ना लेते हुए तो क्लास को स्टार्ट किया जाए। सबसे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ QUESTION TAG। QUESTION TAG, QUESTION TAG बेटा अपने आप में एक मीनिंग क्वेश्चन होता है। QUESTION TAG का यदि आप लोग मीनिंग समझना चाहते हो तो ये अपने आप में एक मीनिंग क्वेश्चन होता है, एक स्टेटमेंट होती है और स्टेटमेंट के बाद एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने आएगा जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, QUESTION TAG बोलते हैं। यदि मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूं तो मैं लिख सकता हूं it is a, it is a mini question, it is a mini question. देखो जैसे मैं आपको यहां पे बोलता हूं I have bought a pen, तो यहां पे हो जाएगा हैवंट आई। तो जो हैवंट आई हम लोगों ने लिखा, it is called QUESTION TAG। ये क्या होगा, QUESTION TAG होगा। QUESTION TAG को समझने के लिए कुछ बेसिक बेसिक बातें हमें मिलके सीखनी पड़ेंगी। आप लोग भी साथ दो, एक एक बच्चा जो नए स्टूडेंट हैं तो बेटा ध्यान से समझो, जो ओल्ड बच्चे हैं जो पहले समझ चुके हैं, जिनका QUESTION TAG पहले कंप्लीट हो चुका है लास्ट बैच में, तो आप भी ध्यान दीजिए, क्योंकि आपका भी बेटा क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। सभी ध्यान से समझोगे और जितने स्टूडेंट आ चुके हो एक बार सभी बच्चे लिंक को जितना हो सकता है मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर कीजिए ताकि सभी बच्चे हम लोगों से कनेक्ट हो जाएं। देखो QUESTION TAG का यदि आप लोग हिंदी मीनिंग जानना चाहते हो, भाई हम हिंदी में QUESTION TAG को क्या बोलते हैं। देखो कभी-कभी हम लोगों ने क्या है, क्वेश्चंस हम लोग खुद ही बना लेते हैं एक कंफर्मेशन के लिए। कैसे, जैसे मैंने आपसे पूछा भाई ये इंग्लिश की क्लास है ना, ये इंग्लिश की क्लास है ना, मैंने कहा आप सीडीएस के बच्चे हो ना, मतलब मुझे पता है इन चीजों का, मैंने, मुझे पहले से ही आइडिया है इन चीजों का कि ये इंग्लिश की भी क्लास है और आप जो सामने वाले हो वो सीडीएस वाले स्टूडेंट भी हो। बट मैंने क्या किया, एक कंफर्मेशन के लिए आप लोगों से पूछ लिया कि ऐसा है ना, यानी कि हिंदी में जो वर्ड हम लोग है ना, है ना, है ना बोलते हैं, इसी को बेटा QUESTION TAG बोला जाता है। हाँ या ना, फाइनल है, समझ आ गया जी। देखो अब मैंने कहा I have bought a pen, मैंने एक पेन खरीदा, हैवेंट आई, इसका क्या बन गया, QUESTION TAG बन गया। यहां पे देखोगे ये आपके सामने एक सेंटेंस है, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं ये अपने आप में क्या है, ये अपने आप में एक स्टेटमेंट है और इस स्टेटमेंट का एक अपना क्वेश्चन बन गया, एक छोटा सा क्वेश्चन बन गया, यानी कि इस स्टेटमेंट को फॉलो किया गया एक क्वेश्चन के द्वारा। जो ये क्वेश्चन यहाँ पे है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे ही तो बोलते हैं QUESTION TAG बोलते हैं, जिसको हम लोगों ने मिनी क्वेश्चन बोला, जिसको हम लोगों ने बोला कि जो क्वेश्चन कंफर्मेशन के लिए यूज होता है, है ना। अब ये बातें तो समझ आ गई कि QUESTION TAG है क्या, समझ आ गया सभी को, it is a mini question. और ये भी समझ आ गया कि जो स्टेटमेंट होती है उसके पीछे जो एक क्वेश्चन देखने को मिलता है उसे हम QUESTION TAG बोलते हैं। बट बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं, बहुत से ऐसे भाई या बहन हैं जिनको अभी तक नहीं पता चला होगा कि ये हैवेंट आई कहां से आया। भाई हैवेंट आई को आप कहां से लेके आ गए, ये हमें अभी तक नहीं समझ आया है। तो आओ सभी बच्चे मिलके, हम और आप सभी मिलके इसको समझे कि QUESTION TAG को कैसे यूज किया जाएगा और कैसे हम किसी भी स्टेटमेंट का एक QUESTION TAG तैयार कर सकते हैं, है ना। तो इन्हीं बातों को समझते बेटा नेक्स्ट केस में। अभी यहाँ पे देखो इतना समझ आ गया कि, अ, I have bought a pen, इसका जो QUESTION TAG बन गया वो बन गया हैवेंट आई बना, ठीक है। आगे मैंने कहा कि एक स्टेटमेंट होती है, उसके पीछे जो क्वेश्चन होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, QUESTION TAG बोलते हैं। जैसे ये स्टेटमेंट है वो पीछे QUESTION TAG है, ये हमने समझा दिया, है ना। अब समझ लेते हैं कि QUESTION TAG बनता कैसे है, यानी कि बेसिक रूल जो QUESTION TAG के होते हैं, बेसिक रूल। देखो सबसे पहले आपको मैं एक लाइन बता देता हूं कि आपके सामने एक सेंटेंस तो होगा ही होगा, आप सेंटेंस बोलो, स्टेटमेंट बोलो या क्लोजेज बोलो, आपकी इच्छा है। और इस सेंटेंस का हमें क्या बनाना है, इस सेंटेंस का यहां पे हम लोग क्या बनाएंगे, यहां पे बनेगा QUESTION TAG, QUESTION TAG यही बनेगा। अब एक लाइन आप सभी को समझनी है बेटा, क्या कि जो सेंटेंस होता है एंड उसका जो QUESTION TAG होता है, ये दोनों must be in same tense, must be in same tense, मतलब ये सेम टेंस में होना चाहिए। ये बातें आप लोगों को समझनी है। ये तो मैंने समझाया आपको एक बेसिक रूल यानी कि एक इंग्लिश की लैंग्वेज में। अब आपको मैं अपनी लैंग्वेज में समझाता हूं भी कैसे QUESTION TAG का केस वन होता है, बेसिक रूल वन होता है। देखो, जब QUESTION TAG आप लोगों के सामने आएगा तो जो टेंस आपने सेंटेंस में यूज किया है तो सेम टेंस आप लोग QUESTION TAG में लगाओगे। मींस टेंस कभी भी चेंज नहीं होगा, टेंस में कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा। ठीक है, मान लिया कि ये आपके सामने क्या है, एक सेंटेंस आपके सामने, क्लोज आपके सामने है। यहां पे जो टेंस आपने यूज किया, जो हेल्पिंग वर्ब आपने यूज किया है, सेम हेल्पिंग वर्ब यहां से उठा के आपने QUESTION TAG में लगानी है। बस यही आपके QUESTION TAG का फर्स्ट केस होता है। देखो, जैसे मान लो कि मैं यहां पे एक छोटा सा एग्जाम्पल यहां पे लिखता हूं। मैंने यहां पे लिखा मीना इज कमिंग, है ना। यहां पे आपको एक कोमा मिलेगा। कोमा के बाद आपसे पूछा जाएगा कि इसका QUESTION TAG क्या बनेगा। देखो, केस वन कहता है कि जो सेंटेंस होगा एंड आपका QUESTION TAG होगा must be in same tense, मतलब सेम टेंस में होना चाहिए। ठीक है, तो यहां पे देखो बेटा, यहां पे इज कमिंग गिवन है, मतलब मैंने आपको अभी समझाया कि जो हेल्पिंग वर्ब आपको यहां पे मिलेगा सेम हेल्पिंग वर्ब आपको यहां पे लगाना है। यहां पे हेल्पिंग वर्ब आपके इज गिवन है, यदि यहां पे इज गिवन है तो बेटा यहां पे भी क्या आएगा, इज ही आएगा, है ना। ये आपको समझना है। देखो मान लो मैं यहां पे लिखता हूं, सेकंड एग्जाम्पल यहां पे लिख देता हूं, Mohan, Mohan has come, Mohan has come. इसका QUESTION TAG हम लोग बनाते हैं तो ये क्या बनेगा, हैज है यहां पे, तो यहां पे भी क्या आ जाएगा, हैज आ जाएगा, बन गया QUESTION TAG बस। आगे भाई, आगे जैसे वहां पे आपने लिखा हैवेंट लिखा, वो बातें बाद में, अभी केस वन समझाया है और केस वन के अकॉर्डिंग कहना सही होगा। वैसे इसका जो QUESTION TAG कंप्लीट बनेगा वो बन जाएगा एजेंट सी बनेगा, और इसका जो QUESTION TAG बनेगा बेटा वो बन जाएगा हैजेंट सी बन जाएगा। यहां तक कितने ऐसे स्टूडेंट है, हैजेंट ही बनेगा यहां तो हैजेंट ही, और पीछे साइन क्वेश्चन मार्क का। ठीक है, ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिसको यहां तक बातें समझ आ गई है? यदि आपको लगता है कोई भी आपका क्वेश्चन है तो जल्दी जल्दी आप लोग पूछ लीजिए।
यहां तक यदि कोई भी क्वेश्चन है, मैंने आपको इतना ही समझाया है कि QUESTION TAG एंड जो सेंटेंस, QUESTION TAG एंड जो सेंटेंस होता है मस्ट बी इन सेम टेंस, मतलब सेम टेंस में होना चाहिए, टेंस चेंज नहीं होगा, किसी भी हालात में टेंस चेंज नहीं होगा, है ना। यही बातें आप लोगों को समझाई है। यदि इतना समझ आ चुका है तो जल्दी जल्दी सभी बच्चे बता दीजिए, और समझ आ चुका तो एक लाइक तो बनता ही है ना। जिसने भी अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो नालायक को जल्दी जल्दी आप लोग सभी बच्चे जितने भी पगलू जितने नालायक यहाँ पे है तो एक बार सभी बच्चे सेशन को लाइक कीजिए, ताकि आपके इंग्लिश वाले में भी थोड़ा बहुत जोश आ जाए, अच्छे से इन चीज़ों को समझा सके और सभी बच्चे हम लोगों से यहाँ पे ज्वाइन भी हो जाए। बहुत बढ़िया भाई, ओके। हाँ, साथ के साथ में लिख सकते हो, नहीं आपको पीडीएफ आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं इसके केस नंबर सेकंड पे। केस सेकंड को हम लोग यहां पे ले लेते हैं। केस नंबर सेकंड समझो, सेंटेंस और QUESTION TAG। देखो जो सेंटेंस गिवन होता है इंग्लिश में, जो भी सेंटेंस गिवन होता है उसका जो QUESTION TAG बनता है वो हमेशा अपोजिट बनेगा, सेंटेंस का अपोजिट होता है। अब सेंटेंस कैसे होता है? सेंटेंस या तो नेगेटिव हो सकता है या पॉजिटिव हो सकता है, दो ही चीजें हो सकती है। या तो, अ, सेंटेंस कैसा होगा, नेगेटिव होगा, या नहीं तो कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। बट जैसे ही आप लोग QUESTION TAG बनाओगे, इसका QUESTION TAG हमेशा क्या बन जाएगा, इसका QUESTION TAG बेटा हमेशा अपोजिट बनेगा। अपोजिट मतलब कैसे? देखो यदि सेंटेंस आपको पॉजिटिव मिलता है, सेंटेंस आपको पॉजिटिव मिलता है तो इसका जो QUESTION TAG बनेगा, इसका QUESTION TAG हमेशा नेगेटिव होगा। समझ आ गया? उसके बाद यदि मान लो सेंटेंस आपको नेगेटिव मिलता है, सेंटेंस आपको नेगेटिव मिलता है तो इसका जो QUESTION TAG बनेगा बेटा ये हमेशा कैसा होगा, ये हमेशा पॉजिटिव होगा। ये बातें आप लोग नोट कीजिए। जैसे हम लोगों ने एक एग्जाम्पल पीछे देखा था, Meena is coming, Meena is coming, यही देखा। और सेकंड एग्जाम्पल हम लोगों ने वहां पे लिया था, Mohan has come, Mohan has come, यही लिया, हाँ या ना? बोलते क्यों नहीं हो आप लोग कि सेम एग्जाम्पल है, बिल्कुल है, है ना। तो सबसे पहले केस वन क्या कहता है? केस वन बोलता है कि जो QUESTION TAG होगा, जो सेंटेंस होगा, must be in same tense, एक ही टेंस में होना चाहिए। अब देखो मीना इज कमिंग, तो ये क्या बन गया, टेंस चेंज नहीं होगा, इज आएगा। अब मैंने आपको बोला सेकंड केस क्या आ गया भाई, यदि सेंटेंस आपका पॉजिटिव है, सेंटेंस पॉजिटिव है तो QUESTION TAG कैसा बन जाएगा, नेगेटिव बन जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, नोट लगा दिया। सेम केस यहाँ पे है, यहाँ पे हैज गिवन है और इसके साथ में क्या आ जाएगा, नोट आ जाएगा, हैज नोट बन जाएगा। ये आपका केस सेकंड कहता है। दोनों केस किस किस बच्चे को समझ नहीं आए आप लोग बता सकते हो। केस वन क्या था, टेंस चेंज नहीं होगा। बेटा ऐसा समझा दूंगा कि आपको यहां के यहीं याद हो जाएगा, लिखने की भी आपको नीड नहीं होगी, आपको अलग से कहीं से ऐसा भी नहीं है कि आपको दोबारा कहीं किसी क्लास लेना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं होगा। मतलब एक एक चीज बिल्कुल बेसिक से एक अच्छे लेवल तक आप लोगों को समझा दूंगा, आप टेंशन मत लीजिए, बस आप लोग साथ दीजिए, एक एक बच्चा साथ दीजिए, सभी को समझ आएगा। कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं होगा जिसको समझ नहीं आएगा, क्योंकि मैं बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट चलूंगा QUESTION TAG के, बिल्कुल एक अच्छे लेवल से जो एग्जाम लेवल तक का होता है वहां तक हम लोग समझाएंगे। इतना समझ आया? इजेंट और एक आपका बन गया हैज नॉट आपका बन गया। अभी तक ये सेकंड केस है, कंप्लीट QUESTION TAG नहीं हुआ, अभी तक कंप्लीट QUESTION TAG हम लोगों ने नहीं किया। अब चलते हैं हम लोग केस नंबर थर्ड पे। ये जो केस है अभी, ये आपका क्या है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ, ये अभी क्या है, इनकम्प्लीट है, लेकिन हमने केस नंबर सेकंड तक ये हम लोगों ने किया है, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ जाता हूं केस नंबर थर्ड पे। केस नंबर थर्ड देखो बेटा, जो QUESTION TAG आपने बनाया है, आपने बोला अभी कि सेंटेंस चेंज नहीं होगा, और आपने क्या बोला कि QUESTION TAG में सेंटेंस पॉजिटिव है तो QUESTION TAG नेगेटिव होगा, मींस अपोजिट बनेगा, है ना। जब भी QUESTION TAG आप लोग बनाते हो, यदि आपको हेल्पिंग वर्ब के साथ में नॉट मिलता है, यानी कि QUESTION TAG में, QUESTION TAG में यदि हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट आ जाता है तो आप उनकी क्या बनाओगे, हमेशा शॉर्ट फॉर्म का यूज किया जाएगा, उसको हमेशा शॉर्ट फॉर्म में आप लोग बदलोगे। कैसे? जैसे मान लिया कि यहां पे हैज नॉट गिवन था, है ना, हैज नॉट गिवन है, तो बेटा आपने हैज नॉट नहीं लिखना है, आप कैसे लिखोगे, आप लिखोगे हैजेंट लिखोगे, हैज नॉट आप लोग नहीं लिखोगे, हम लोग क्या लिखेंगे, हैजेंट लिखेंगे। देखो मैं सभी लिख देता हूं यहां पे, is not, are not, was not, were not, has not, have not, do not, does not, did not, had not, can not, shall not, will not. ठीक है, सभी लिख दी मैंने, चाहे आपका इज नॉट हो, आर नॉट हो, हैज नॉट हो, कैन नॉट हो, विल नॉट हो, शैल नॉट हो, कोई भी हो, है ना। अब इनकी शॉर्ट फॉर्म कैसे बनेगा, देखो इज नॉट को जब हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बदलते हैं बेटा, तो इज नॉट कहां पे चेंज हो जाएगा, ये आपका बन जाएगा इजेंट हो जाएगा, इजेंट, आरेंट, वोजेंट। समझ आया या नहीं आया? आज तो मजा आ गया ना, बिल्कुल इजी टॉपिक आप लोगों के लिए होली के इस शुभ अवसर पे। हेजेंट बन गया, हेवेंट बन गया, डोंट बन गया, है ना। आगे बढ़ता हूं तो मैं यहां पे डजेंट आ जाएगा, डिड का क्या बनेगा, डिडंट, डिडंट बन जाएगा, हेडंट बन जाएगा, कैन का, कैन नॉट का क्या बन जाएगा, कांट बनेगा, सांट बन जाएगा, और विल नॉट का क्या बनेगा, वोंट बनेगा। इनको याद कीजिए बेटा, ये बहुत काम की चीज है, आपके मैक्सिमम टाइम एग्जाम में ये बातें आप लोगों से पूछी जाएंगी, ठीक है ना। ये आपके QUESTION TAG का बिल्कुल बेस है, इसको अच्छे से समझते हुए चलिए आप लोग। यदि कोई भी डाउट आपका है, कोई भी क्वेश्चन आपका है, तो आप लोग साथ साथ में पूछ लीजिए कि हमें ये चीज़ें समझ नहीं आई है, ठीक है। आई होप आप लोगों को सभी बातें समझ आई होंगी। तो जितने स्टूडेंट अभी देखने लगे हुए हैं, एक बार सभी बच्चे यस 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 बोल के रिप्लाई कीजिए कि हमें समझ आ चुका है। ओके, ठीक है, फाइनल। चलो भाई आ ले चलें तुम्हें नेक्स्ट केस पे, केस नंबर 4। देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं यहां पे लिखता हूं, I am fine, I am fine. आपको इसका QUESTION TAG बनाना है, I am happy, I am happy QUESTION TAG, I am tired, मैं थका हुआ हूं, इसका QUESTION TAG। तो जल्दी जल्दी आप लोग सभी बच्चे QUESTION TAG बनाइए इसका। देखो सबसे पहला केस क्या है, सबसे पहली चीज हम लोगों ने पढ़ी थी, sentence and QUESTION TAG must be in same tense, मतलब कभी भी टेंस चेंज नहीं होता है। सेकंड केस हम लोगों ने क्या पढ़ा, sentence positive QUESTION TAG negative, sentence negative QUESTION TAG positive, यानी कि सेंटेंस का अपोजिट होता है QUESTION TAG। थर्ड केस हम लोगों ने देखा कि QUESTION TAG में जब हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट होता है तो उसको शॉर्ट फॉर्म में बदल दिया जाता है, लाइक हैज नॉट चेंज हो जाएगा हैजेंट में, कैन नॉट चेंज हो जाएगा कांट में, विल नॉट चेंज हो जाएगा वॉन्ट में चेंज हो जाएगा। यही बातें हम लोगों ने की। तो नेक्स्ट केस आ चुका है, यदि कभी भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आता है like I am I am happy, I am fine, I am so beautiful, कोई ऐसे ऐसे बोलते ना आई एम सो ब्यूटीफुल, वैसे सेंस गलत होता है, है ना। तो भाई ऐसे आप लोगों को मिलता है तो इसका QUESTION TAG क्या बनेगा, चलो इसको भी जान लेते हैं। देखो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब सेम, सेंटेंस मैंने चेक किया क्या बन गया, नेगेटिव बन जाएगा, एम नॉट हो जाएगा, सेम यहां पे हो जाएगा एम नॉट हो जाएगा, और सेम यहां पे हो जाएगा एम नॉट हो जाएगा, है ना। अब एग्जाम आपका क्या है, ऐसे ऑप्शन देगा। अब एम नॉट यानी कि हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट आ गया तो हमें क्या चाहिए, शॉर्ट फॉर्म चाहिए, तो हम लोग क्या बनाएंगे, एमेंट बना देते हैं, एमेंट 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 बना देते हैं। एग्जाम में ऑप्शन भी एमेंट होता है, बट आप सभी बच्चे ध्यान रखना, यदि एम प्लस नॉट आपको कभी भी मिलता है तो बेटा इसका शॉर्ट फॉर्म एमेंट नहीं बनता है।
एम नॉट का एमेंट कभी भी नहीं बनेगा, एम नॉट हमेशा चेंज हो जाएगा। कहां पे? एम नॉट हमेशा चेंज हो जाता है, आरएंट में चेंज हो जाएगा। ये बातें सभी बच्चों को याद रखनी है, यहां से एग्जाम हमेशा ही क्वेश्चन पूछता है, है ना। तो यहां पे क्या बन गया, ये बन गया आपका आरएंट बन गया, यहां पे भी क्या बन गया, यही बन गया, यहां पे भी सेम बनेगा, समझ गए। अब यहां पे अभी QUESTION TAG आपका बाकी है। ये केस नंबर फोर, आई होप आप सभी बच्चों को समझ आया होगा। कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको लगता है कि हमें समझ नहीं आया तो आप लोग पूछ लीजिए कि आप लोगों को क्या समझ नहीं आया है, कौन सी बातें समझ नहीं आई है, कौन सा केस समझ नहीं आया। एक बार अगेन मैं आप लोगों को बता देता हूं, केस वन क्या था, जो सेंटेंस होता है, जो QUESTION TAG होता है, must be in same tense, मतलब हमेशा सेम टेंस में होना चाहिए, कभी भी टेंस चेंज नहीं होगा। जो हेल्पिंग वर्ब आपने यूज किया सेंटेंस में, वही हेल्पिंग वर्ब मैक्सिमम टाइम आपके क्या होते हैं, QUESTION TAG में यूज होती है। सेकंड केस हमने बताया कि सेंटेंस का अपोजिट होता है QUESTION TAG। सेंटेंस पॉजिटिव तो QUESTION TAG negative, sentence negative तो QUESTION TAG पॉजिटिव। ये case number second. Case number third, QUESTION TAG में जो केस नंबर थर्ड मैंने आपको बताया, QUESTION TAG में जब हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट होता है तो बेटा उसकी हमेशा शॉर्ट फॉर्म बनती है, है ना। जैसे हैज नॉट गिवन है तो हैजेंट बन जाएगा, हैव नॉट गिवन है तो हैवेंट बन जाएगा, कैन नॉट गिवन है तो कांट बन जाएगा, शैल नॉट गिवन है तो शांट बन जाएगा, विल नॉट गिवन है तो वोंट बन जाएगा। हाँ या ना, फाइनल है, इतना तो समझ आ ही चुका होगा, है ना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग केस नंबर फोर पे। मैंने कहा यदि एम प्लस नॉट आ जाए, यदि एम नॉट आपका QUESTION TAG में आ गया, हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट आपका मिल गया, एम नॉट आ गया, तो एम नॉट का एमेंट कभी मत बना देना, एम नॉट का एमेंट कभी नहीं बनेगा बेटा, एम नॉट हमेशा चेंज हो जाएगा, आरएंट में चेंज हो जाएगा, है ना। तो ये आपका ऑप्शन ये चला जाएगा। Question number five, case number five, देखो केस फाइव में क्या होता है, जब भी आप लोग QUESTION TAG बनाते हो, QUESTION TAG, एक चीज आप लोग ध्यान में रखें कि QUESTION TAG में कभी भी नाउन का यूज नहीं होगा, QUESTION TAG में कभी नाउन नहीं आएगा, कभी भी नाउन का यूज नहीं होगा। जैसे कि हम लोगों ने देखा पीछे कि आपने यहां पे लिखा मीना, मीना इज कमिंग, है ना। तो इसका QUESTION TAG हम लोगों ने क्या बनाया, एक एग्जाम्पल हम लोगों ने लिया था Mohan has come, Mohan has come, एक एग्जाम्पल हम लोगों ने लिया, है ना। मीना इज कमिंग और सेकंड एग्जाम्पल है मोहन हैज कम, समझ गए। अब यदि मैं इसको देखता हूं, मीना इज कमिंग को देखता हूं भाई, तो यहां पे बन जाएगा एजेंट, और उसके बाद मीना के लिए मैंने क्या यूज किया, सी का यूज किया। यहां पे बन गया क्या, हैजेंट बन गया, बट मोहन के लिए मैंने क्या यूज किया, ही का यूज किया, है ना। तो मतलब समझ जाओ कि QUESTION TAG में कभी नाउन नहीं आएगा, QUESTION TAG में हमेशा यूज किया जाएगा प्रोनाउन का। QUESTION TAG में हमेशा यूज होगा बेटा, प्रोनाउन का यूज होगा, है ना। यदि यहाँ पे कोई भी मेल है, यानी कि मेल और सिंगुलर फॉर्म है, तो हम लोग क्या लगाएंगे, ही को लगाएंगे। यदि यहाँ पे फीमेल सिंगुलर फॉर्म में है तो हम लोग क्या लगाएंगे, सी को लगाते हैं, है ना। यदि मान लो यहाँ पे मेल एंड फीमेल, यानी कि मेल एंड फीमेल दोनों एक ही सेंटेंस में है, तो इनके लिए बेटा हम लोग क्या लगाएंगे, इनके लिए हमेशा दे का यूज होगा, है ना। एनिमल के लिए यदि कोई भी एनिमल यहाँ पे गिवन है और एनिमल सिंगुलर फॉर्म में है तो बेटा इसके लिए हम लोग हमेशा इट को लगाते हैं। यदि कोई भी एनिमल प्लूरल फॉर्म में है तो इसके लिए हम लोग क्या लगाएंगे, दे को लगाएंगे, है ना। ऐसे ही जैसे कि यहाँ पे बॉयज है या मैन है, है ना, और मान लो कि यहाँ पे गर्ल्स की बातें हैं, यदि ये केस होगा तो इनके लिए भी हम लोग क्या लगाएंगे, दे को लगाएंगे। ये बातें आप सभी को सीखनी है, ये बातें आप सभी को समझनी है। I hope आपको समझ आया होगा। यदि कोई भी डाउट आपका है, कोई भी केस आपको लगता है कि हमें समझ नहीं आया है, तो एक बार सभी बच्चे पूछ लीजिए। ये QUESTION TAG का बिल्कुल बेसिक है, ये जो बातें बताई गई ना, ये बिल्कुल बेस है QUESTION TAG का। यहाँ से आप कैसा भी क्वेश्चन बना सकते हो, किसी भी टाइप का आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपके सभी क्वेश्चंस बन जाएंगे। अभी बचा हुआ बहुत सी चीजें आपकी बची हुई हैं, वो भी हम लोग देखते हैं। पहले किसी भी बच्चे का यहाँ तक कोई भी डाउट है तो आप लोग पूछ लीजिए। ओके फाइनल, चलो आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पे। देखो समझो आप लोग, केस नंबर सिक्स, केस नंबर सिक्स में बेटा यहां पे मैंने लिखा मोहन, मोहन वर्क्स हार्ड, इसका QUESTION TAG आप लोग बनाओगे। सेकंड लिखता हूं यहां पे मोहन, इनका QUESTION TAG बताओ क्या होगा, ध्यान से बिल्कुल देखो। अब आप बोलोगे कि आपने यहां तो हेल्पिंग वर्ब तो लगाया ही नहीं है, न इज है, न एम है, न आर है, न वोज है, न वर है, न आपका हैज है, न हैव है, न किसी मोडाल का यूज है, न डू का यूज है, न डज का यूज है, न आपका डिड का यूज है ना, आपने यूज तो किया ही नहीं। तो हम सभी, आप और हम सभी मिलके इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पे कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं लगाया और ये लाइन आप लोग जानते हो, यदि सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं होता, यदि मान लो सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं गिवन है बेटा, तो आपको क्या मिलेगा, या तो आपको वर्ब वी वन मिलता है या आपको क्या मिलता है, सेकंड फॉर्म मिलता है।
है ना, we one होगा या we one के साथ में एस ई एस होगा। ये ऐसी मेन वर्ब हैं जो विदाउट हेल्पिंग वर्ब आप सेंटेंस में देख सकते हो। ये ऐसी मेन वर्ब हैं जो आप विदाउट हेल्पिंग वर्ब सेंटेंस में दे, देख सकते हो, हाँ या ना, है ना। अब एक लाइन यहां से भी, एक कंक्लूजन यहां से भी निकल के आ गया कि जो थर्ड फॉर्म होता है, थर्ड फॉर्म इंग्लिश में जो मेन वर्ब जो थर्ड फॉर्म होता है बेटा, इसको हमेशा नीड होती है हेल्पिंग वर्ब की। मींस ये विदाउट हेल्पिंग वर्ब कभी भी नहीं आ सकता। ये थर्ड फॉर्म की खासियत है। V one and second form without helping verb आ सकती है, है ना। अब आपको क्या देखना है, यदि आपको we one आपको मिलता है या we one S E S आपको मिलता है, जिसको वी फाइव आप लोग बोलते हो, तो आप लोग या तो डू को लेते हो या आप लोग डज को लेते हो। अब डू कब आएगा? डू आता है हमेशा जब सब्जेक्ट कैसा होगा, प्लूरल फॉर्म में होगा। और डज कब आएगा? जब सब्जेक्ट कैसा होगा, सिंगुलर फॉर्म में होगा। ये तो केस है we one में डू या डज का। सेकंड फॉर्म जब आपको मिलता है तो सेकंड फॉर्म के केस में बेटा हम लोग क्या लेते हैं, हमेशा हम लोग डिड को लेते हैं, सब्जेक्ट चाहे कैसा भी हो हमेशा ही डिड आएगा, है ना। अब यहां पे देखोगे आप जब नेगेटिव बनाओगे तो डोंट बन जाएगा, यहां पे डजेंट बन जाएगा। अब यहां पे चेक किया जाए, Mohan works hard V one है, तो हम लोग डू या डज को लगाएंगे, बट do या डज में से कौन सा आएगा वो डिपेंड होगा यहाँ पे सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, मोहन है, मोहन जो कि सिंगुलर फॉर्म में है, मोहन एक वचन है। यदि मोहन एक वचन है भाई तो मोहन के अकॉर्डिंग हम लोग क्या लगाएंगे, यहाँ पे हम लोग डज को लगाएंगे। अब यहाँ पे मैंने चेक किया सेंटेंस पॉजिटिव है तो QUESTION TAG नेगेटिव बन जाएगा, डज नॉट यहाँ पे बन गया, लेकिन हम लोग डज नॉट को क्या बना देंगे, डज नॉट बन जाएगा, डजेंट में हो जाएगा। अब मोहन के लिए देखोगे तो मोहन के लिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, ही आ जाएगा। तो इसका जो QUESTION TAG बनेगा वो हो जाएगा आपका डजेंट ही हो जाएगा। इसका जो QUESTION TAG होगा वो बन जाएगा डजेंट ही बन जाएगा, हाँ या ना, फाइनल है। उसके बाद आगे बढ़े, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेकंड फॉर्म गिवन है। यदि यहाँ पे सेकंड फॉर्म गिवन है बेटा तो हम लोग यदि इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, डिड यहाँ पे बनेगा, नेगेटिव बनाने के लिए नॉट आ जाएगा। और आप लोग समझ गए हम लोग किसमें बदल देंगे, डिड नॉट को डिडेंट में बदल देंगे, मोहन के लिए ही आ जाएगा, तो इसका QUESTION TAG बन जाएगा डिडेंट ही बन जाएगा। क्या बोलते हो, समझ आया या नहीं आया? दोनों केस आपके आ चुके हैं, डजेंट ही भी हो चुका है और डिडेंट ही भी हो चुका है ना, ये दोनों क्वेश्चन टैग बन चुके हैं। तो ये आपका केस नंबर सिक्स था। तो कोई भी ऐसा स्टूडेंट हो जिसको केस नंबर सिक्स समझ नहीं आया तो एक बार अगेन आप लोग मैसेज कीजिए। आई होप सभी को समझ आ गया होगा, क्योंकि इतनी स्पीडली मैंने समझाया भी नहीं है, एक एक चीजें आपको अच्छे से बताई है। शायद ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं होगा कि जिसको समझ नहीं आया होगा। केस नंबर वन क्या था, वन में मैंने बोला sentence and question tag must be in same tense, मतलब एक ही टेंस में होना चाहिए। केस नंबर सेकंड क्या था, केस नंबर सेकंड हम लोगों ने लिया कि जो स्टेटमेंट होता है, जो सेंटेंस होता है, सेंटेंस का अपोजिट QUESTION TAG बनता है। Sentence positive, question tag negative, sentence negative, question tag positive, है ना। केस नंबर थर्ड मैंने कहा कि जब आप हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट लेते हो QUESTION TAG में तो हमें उसकी चाहिए शॉर्ट फॉर्म। जैसे हैजेंट का हैज नॉट का हैजेंट बन गया, हैव नॉट का हैवेंट बन गया, कैन नॉट का कांट बन गया, है ना, ये चीजें आपकी बन जाएंगी। केस नंबर फोर क्या था, am plus am plus not यदि आपको मिलता है तो उसका जब QUESTION TAG बनाओगे तो एमेंट नहीं होगा, हमेशा क्या बनेगा, अरेंट बन जाएगा। केस नंबर फाइव क्या किया, केस नंबर फाइव में मैंने आपको समझाया कि QUESTION TAG में कभी नाउन नहीं आएगा और नाउन की रिप्लेसमेंट एक ही टॉपिक के साथ होती है, वो आपका होता है प्रोनाउन होता है। केस नंबर सिक्स हम लोगों ने क्या किया, केस नंबर सिक्स में हम लोगों ने जाना कि यदि मान लो हेल्पिंग वर्ब सेंटेंस में नहीं होता है तो दो ही ऑप्शन हम लोगों के पास आएंगे। दो ही ऑप्शन में क्या आएगा, या तो we one होगा, we one के साथ में एस ई एस होगा, या तो we one होगा या we one के साथ में एस ई एस होगा, या आपको सेकंड फॉर्म मिलेगा। We one S E S यदि आपको मिलता है तो हमेशा हम लोग डू या डज को लेते हैं। सेकंड फॉर्म मिलता है तो हम लोग हमेशा क्या लेते हैं, डिड को लेते हैं। ये बातें आप लोगों को समझनी है, इतना ही मैंने आपको समझाया। किसी भी बच्चे का कोई भी क्वेश्चन है तो एक बार आप लोग यहां से पूछ लो, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलो भाई, किसी भी बच्चे का यदि यहाँ तक कोई भी क्वेश्चन है केस नंबर सिक्स तक यदि आपको लगता है कि हमें समझ नहीं आया बेटा, हाँ लिखने की आपको देखो बाद में लिख लेना, ये नहीं कहूँगा कि लिखना मत। यदि आप खुद के नोट्स बना लेते हो क्लास के बाद तो बहुत बहुत अच्छा होता है, है ना। और क्वेश्चन भी कीजिए साथ के साथ में, मैक्सिमम क्वेश्चंस भी लगाइए, जितने टॉपिक आपके हो चुके हैं क्वेश्चंस लगाइए, है ना। मैक्सिमम जितने क्वेश्चंस लगाओगे ना उतनी जल्दी आप लोगों की अच्छी सी एक्यूरेसी आएगी और उतनी जल्दी आप लोग क्या है एग्जाम के पास में पहुंचोगे। पढ़ने से अच्छा कि मैक्सिमम क्वेश्चंस भी लगाइए साथ साथ में, और जितने क्वेश्चंस लगाओगे उतना ही बेनिफिट आपको होगा, उतना ही फायदा आपको होगा जितने क्वेश्चन आप लोग लगाओगे। हाँ, केस नंबर सिक्स हो गया। ये आज की थी हम लोगों की क्लास वन, ये आपकी आज की क्लास वन थी। हम लोग मिलेंगे क्लास सेकंड में भी अगेन आप लोगों से एक नए ऐसे टॉपिक में, एक नए केस के साथ। केस नंबर सिक्स हम लोगों ने किए। अब जानते हैं केस नंबर सेवन कौन सा होता है QUESTION TAG में। यदि आपको सेशन अच्छा लगा है तो सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा। यदि आपको लगता है कोई भी आपका डाउट है, कुछ आपको समझ नहीं आया है, आपको लगता है कि कुछ बातें ऐसी हैं जो मैं नहीं समझा पाया हूं, तो प्लीज़ आप सभी बच्चे बताइए कि क्या समझ नहीं आया। अच्छा लगा है तो आप लोग सभी बच्चे सेशन को लाइक कीजिए और सेशन को जितना हो सकता है मैक्सिमम से मैक्सिमम सेशन को शेयर कीजिए। मैं तो हमेशा बोलता हूँ बेटा कि जब हम लोग और आप लोग मिलके अपना सौ का सौ लगाएंगे, मतलब आप भी अपना सौ का सौ दो, हम भी अपना सौ का सौ देंगे ना, और जब दोनों साइड में से एक अच्छा एफर्ट लगेगा, क्लास में पढ़ने का भी अलग मजा आएगा और सिलेक्शन भी आप लोगों का होगा, है ना। तो किसी का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग अभी पूछ लीजिए, अभी मैं आपके सामने खड़ा हूं। कल मिलते हैं अगेन सेम सेशन में नेक्स्ट सेवन केस के साथ। तब तक यदि कोई भी क्वेश्चन आप लोगों का तो आप लोग पूछ सकते हो। हाँ, आज जाके आप लोग कम से कम 40 से 50 क्वेश्चन आप लगाओगे तो आपके बन भी जाएंगे। और कोशिश कीजिए कि केस नंबर सिक्स तक जहां से भी जो क्वेश्चन आपको मिले उस क्वेश्चन को आप लोग लगाइए, ठीक है, उस क्वेश्चन को आप लोग सभी बच्चे लगाइए। तो काफी है आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, good night, जय हिंद।